Hey what's up guys, Anuj here and welcome to the DSA course. और आज हम बात करने वाले हैं बिट्स के अंदर bit masking के बारे में। बिट्स के अंदर आपकी तीन वीडियोस आने वाली थी। पहली वीडियो के अंदर हमने देखा कैसे आपका basics काम करते हैं। इसमें हम बात करने वाले हैं bit masking के बारे में। इसके अंदर देखेंगे कैसे हम किसी भी bit को चेंज कर सकते हैं, ऑल्टर कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं। मतलब किसी भी नंबर के अंदर कोई भी पोजीशन पे कौन सी bit है वो आपको अगर फाइंड करना है, किसी भी पोजीशन पे अगर आपको कोई bit सेट करनी है, किसी भी पोजीशन पे अगर आपको कोई bit क्लियर करनी है, तो किस तरीके से हम काम करते हैं। और उसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब ये वाला क्वेश्चन अगर आप नॉर्मली करने बैठोगे तो थोड़ा सा उसमें टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ज़्यादा आ सकती है। हम बहुत ही ऑप्टिमाइज्ड वे में बिट्स की हेल्प से हम कैसे कर सकते हैं इस क्वेश्चन को देखेंगे। The question is find number of bits to change to convert A to B. ठीक है, कि कितनी बिट्स को आपको चेंज करना पड़ेगा किसी नंबर ए को किसी नंबर बी में कन्वर्ट करने के लिए, ये बताओ। तो एक अच्छा क्वेश्चन है। तो ये सब चीज़ हम देखने वाले हैं आज की वीडियो में। स्टार्ट करते हैं bit masking के साथ। तो bit masking बेसिकली किसी भी नंबर के अंदर किसी भी एक दूसरे ऐसे नंबर का एंड कर देना या और कर देना जिससे कि वो करंट नंबर आपका चेंज हो जाए। ठीक है, मास्क कर देना किसी भी नंबर को। masking काफी जगहों पर यूज होता आता है, जैसे कि आपके जो Instagram फिल्टर्स होते हैं, जैसे कोई भी आपका फोटो फिल्टर होता है, उसके अंदर होता है कि आपके जो नम, आपकी जो फोटो होती है, आपके जो पिक्सल होते हैं, उसके ऊपर एक मास्क लगा देते हैं जिससे कि उसकी आ, हर पिक्सल की प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है, राइट। ब्लैक एंड व्हाइट कर दिया किसी फोटो को, तो हो क्या रहा है, आपकी हर पिक्सल की वैल्यू के ऊपर एक ब्लैक एंड व्हाइट वाला मास्क आ चुका है और वो उसके साथ वो एंड हो जा रहा है और उसकी वो प्रॉपर्टी को ऑल्टर कर दे रहा है, उसकी कलर की प्रॉपर्टी को वो ऑल्टर कर दे रहा है। इसी तरीके से आपके मास्क और भी मल्टीपल जगहों पर यूज होते हैं। हम देखते हैं कैसे हमारे मास्क का यूज करके हम मल्टीपल क्वेश्चन सॉल्व कर पाते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन के साथ। फाइंड the ith bit. किसी भी नंबर के अंदर ith bit अगर आपको फाइंड करनी है तो कैसे करते हैं। ठीक है, सपोज करो ये नंबर है आपका बाइनरी के अंदर, ठीक है, ये इतना बड़ा कुछ नंबर है और आपको फाइंड करना है कि आई इक्वल्स टू फाइव, मतलब इस पोजीशन पे कौन सी bit है, क्या ये bit वन है या जीरो है, आपको फाइंड करना है गेट the ith bit, ऐसा कुछ है। तो कैसे करोगे आप? तो बेसिकली आपको पता लगाना है कि इस पोजीशन पे कौन सी bit है, इस पोजीशन पे bit नंबर वन है या bit नंबर जीरो है। तब एक तरीका जो मेरे दिमाग में आ रहा है वो ये कि हम इस नंबर को आई टाइम राइट शिफ्ट करेंगे। ठीक है, इस नंबर को हम आई टाइम राइट शिफ्ट करेंगे और फिर देखेंगे हम ये नंबर, ये वाली जो bit है ये वन है या जीरो है। और उसको हमें चेक करने का तरीका ऑलरेडी पता है, मतलब हमें चेक करना है क्या नंबर ऑड है या इवन है, राइट। तो वन के साथ हम इसे एंड कर देंगे और हमें तब पता चल जाएगा कि हाँ ये नंबर, ये वाली bit जो है वो वन है या जीरो है। तो वन के साथ एंड करना है मतलब इस नंबर को ऐसे करके राइट शिफ्ट करना है। इससे अच्छा ये ना हो कि हम वन को ही लेफ्ट शिफ्ट कर दें। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, वन को फाइव टाइम लेफ्ट शिफ्ट कर देंगे ना, क्योंकि फिफ्थ bit निकाले तो वन को हम करेंगे फाइव टाइम शिफ्ट, तो वन आ जाएगा यहाँ पे और यहाँ पे आ जाएंगे बची हुई जगहों पे जीरोस, तो जीरो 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 और ये भी हो जाएगा जीरो। ठीक है, और बाकी सारी जगहों पे तो जीरो ऑलरेडी हो गई। तो ये बन जाता है आपका मास्क। ठीक है, ये हो गया आपका मास्क, इसे हम बोलेंगे मास्क। और अब हमें करना क्या है कि ये जो नंबर है ना एन, एन और मास्क को हमें कर देना एंड, और अगर एन एंड मास्क करने पे एक नॉन जीरो नंबर आता है तब तो ये वन है, एल्स ये आपका ज़ीरो है, ठीक है। तो ये होता है हमारा तरीका। अब हम इन दोनों को जरा एंड करते हैं, तो एंड करेंगे तो वन एंड ज़ीरो तो आपका ज़ीरो हो जाएगा, राइट। ये भी ज़ीरो हो जाएगा, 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 लेकिन यहाँ पर वन है। अब यहाँ पर वन है तो यहाँ पे अगर वन होगा तब ये हो जाएगा वन, अगर यहाँ पर ज़ीरो होगा तो ये हो जाएगा ज़ीरो, राइट, और बाकी जगह पे भी हो जाएगा ज़ीरो। तो आपको समझ में आ गया होगा, ये आपका मास्क हमने बनाया और ये मास्क हमें बता सकता है कि ये वाली bit वन है या ज़ीरो। अगर ये वाली bit वन है तो, तो इस मास्क के साथ एंड करेंगे तब आएगा वन, और ये वाली bit अगर जीरो है तो इस मास्क के साथ एंड करेंगे तो हो जाएगा नंबर जीरो, ठीक है। तो पूरा नंबर अगर आपका जीरो हो जाता है तो ये वाली bit आपकी जीरो थी, और ये वाला पूरा नंबर अगर आपका नॉन जीरो है तो ये वाली bit आपकी वन थी, ठीक है। तो इस तरीके से हम फाइंड कर सकते हैं। इसको आप इजीली कोड कर सकते हो, कोड करने में कोई दिक्कत नहीं है। आपने एन लिया, आपको मास्क कैलकुलेट करना है, मास्क कैसे कैलकुलेट करोगे, मास्क आपका बेसिकली है mask equals to one left shifted I times, ठीक है। वन को आपने लेफ्ट शिफ्ट किया आई टाइम्स और उसके बाद आपने उसको एंड के एंड कर दिया एन के साथ। अगर एंड करने पर जीरो आ रहा है तो आपका वाली bit ith bit जो है वो जीरो है, एल्स वो bit वन है, ठीक है। तो अब देखते हैं सेट ith bit, ठीक है। Ith bit आपको अगर सेट करनी है कि किसी पोजीशन पे जाके आपको बताना है कि ये वाली bit को वन कर दो, तो हम उसे कैसे कर सकते हैं वो देखते हैं। तो सेट करना भी सिमिलर है, बिल्कुल गेट के जैसे ही है। सपोज करो आपको जैसे ये वाली bit जीरो राइट, इसको हमें वन करना है, इसको हमें सेट करना है। तो क्वेश्चन है कि set the third bit of this number, ठीक है। तो सेट करने का मतलब ये bit को वन कर दो। अगर ऑलरेडी वन है तब तो कुछ मत करो, आ, मतलब तब तो कुछ करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर जीरो है तो उसको वन कर दो, ठीक है। तो कैसे करेंगे हम, तो अगेन हमें वो मास्क बनाना है, और मास्क कैसे बनाएंगे, आप आ, वन को लो और लेफ्ट शिफ्ट कर दो थ्री टाइम, ठीक है। तो वन को लेफ्ट शिफ्ट करोगे थ्री टाइम तो हो जाएगा वन और थ्री जीरोस, और बाकी सारी जगहों पे भी जीरोस होंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका मास्क, ये हो गया मास्क। अब हमें क्या करना है, मास्क को एंड करने की बजाय अब हम कर देंगे और, ठीक है। और करेंगे तो क्या होगा जरा देखते हैं। और करेंगे तो क्या होगा, अगर जीरो के साथ किसी भी नंबर का और करते हैं तो वो नंबर वही बन जाता है, राइट। अगर ये नंबर वन था तो वन ही रहेगा, अगर ये नंबर जीरो था तो जीरो ही रहेगा। तो यहाँ पे वन है तो ये वन ही रहेगा, ये नंबर जीरो था तो ये जीरो ही रहेगा, ये नंबर वन था तो ये वन ही रहेगा। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, अगर यहाँ पर जीरो होगा तो वन के साथ किसी भी नंबर का और करते हैं तो वो नंबर वन हो जाता है, चाहे जीरो हो चाहे वन हो। तो अगर यहाँ पे वन भी होता तब भी वन हो जाता, और जीरो होता तब भी हम वन कर देंगे, और बाकी जीरो के साथ तो किसी नंबर का और करोगे तो वो नंबर वही रह जाता है, ठीक है। तो ये नंबर आपका वन हो जाएगा, जीरो और वन वन, जीरो और जीरो जीरो, जीरो और वन। तो हमने क्या किया, ये वाला नंबर लिया और इसकी इस वाली bit को सेट कर दिया। देख रहे हो ये नंबर वही है वन जीरो जीरो वन वन, और ये वाली bit आपकी सेट हो चुकी है अब वन वन जीरो वन। तो हमने मास्क फाइंड किया। मास्क फाइंड करने का तरीका अगेन वैसा सिंपल ही है, दोबारा से सेम। मास्क हमारा है one shifted I times, one को हमने आई टाइम शिफ्ट किया और इस बार हमने एन, एन के अंदर लिख दिया एन इक्वल्स टू एन और मास्क, ठीक है, एन इक्वल्स टू एन और मास्क, तो आपका ये एन ऐसा हो जाएगा। तो ये वाली bit हमारी अब सेट हो चुकी है। तो दोनों बहुत ईजी क्वेश्चन थे। अब जरा देखते हैं कि ith bit को अगर क्लियर करना तो कैसे कर सकते हैं। मतलब सपोज करो ये वाली bit वन है जो, इसको मुझे वन से जीरो करना है, फोर्थ bit को मुझे वन से जीरो करना है, तब वो कैसे कर सकते हैं। थोड़ा ट्रिकी होगा लेकिन जरा हम देखते हैं वो भी कैसे होगा। ओके, तो इस फोर्थ bit को हमें जीरो करना है, ये वाली bit को हमें जीरो करना है, कैसे कर सकते हैं सोचो कैसे कर सकते हैं। इस फोर्थ bit को हमें वन से जीरो करना है। ओके, तो एक चीज़ जो मुझे समझ में आ रही है वो ये कि हमें कुछ एक ऐसा मास्क निकालना पड़ेगा जिसको एंड करेंगे तो बाकी सारी डिजिट्स तो चेंज ना हो लेकिन ये वाली bit वन से जीरो हो जाए, राइट। ऐसा कुछ मास्क फाइंड करना है। ओके, इसका मतलब बाकी सारी बिट्स को इंटैक्ट रखना है, तो मतलब यहां पर होना चाहिए वन, राइट, बाकी सारी बिट्स के लिए होना चाहिए वन और ये वाली bit होनी चाहिए जीरो। और अब अगर आप इसको एंड करोगे तो बाकी सारी बिट्स तो वैसी की वैसी ही रहेंगी, क्योंकि वन के साथ आप एंड करोगे इसको तो जो ये bit होगी वही बन जाएगी, राइट। तो ये हो जाएगा वन, ये वाली bit अगेन जीरो, ये वाली bit पूरी जीरो आ जाएगी, ये वाली bit वन की वन रहेगी और ये हो जाएगा वन से जीरो और बाकी सारी बिट्स वैसी की वैसी रहेंगी। तो अब रियल क्वेश्चन ये है कि कैसे फाइंड करें ये वाला मास्क, ये वाला मास्क फाइंड करना ही इसके अंदर रियल क्वेश्चन है। कैसे फाइंड करें, तो बहुत ईजी है, इसके अंदर भी ज्यादा कुछ नहीं करना। आपने करना क्या है, पहले वन को शिफ्ट करना आई टाइम्स, ठीक है, वन को आई टाइम शिफ्ट करोगे तो कैसा हो जाएगा ये, अब मैं जरा एक बार स्टेप बाय स्टेप करके बताता हूँ, ठीक है। तो मैंने क्या किया, मैंने पहले वन को किया शिफ्ट आई टाइम्स, ठीक है, तो वन को आई टाइम शिफ्ट करेंगे तो ये हो जाएगा वन, और फोर्थ bit निकालें तो फोर जीरो आ जाएंगे, राइट। वन को हमने फोर टाइम शिफ्ट कर दिया लेफ्ट साइड, तो हो गया ये। उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने लगा दिया ये इन्वर्ट, ठीक है, इन्वर्ट कर दिया। इन्वर्ट ऑपरेटर हमने देखा था लास्ट वीडियो में, इन्वर्ट कर दिया हमने। इन्वर्ट क्या करता है, जो भी bit जीरो होती है उसको वन कर देगा और वन वाली bit को जीरो कर देगा। तो ये जीरो से वन, जीरो से वन, जीरो से वन, और ये वाली जो bit वन थी ये हो गई जीरो, ठीक है। तो हमारा मास्क जो हमें चाहिए था वो मास्क मिल चुका है। अब इस मास्क के साथ इसको एंड कर दो और आपको वो वाली bit जो थी वो वन से जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो बहुत सिंपल था, कुछ नहीं करना। पहले तो मास्क निकालना है। मास्क निकालने का तरीका क्या है, मास्क निकालने के लिए आपको इन्वर्ट करना है वन को आई टाइम शिफ्ट करके, ठीक है। वन को आई टाइम शिफ्ट किया, आपका ऐसे करके मास्क निकल गया, उसको फिर आपने इन्वर्ट कर दिया, देन उसको एन के साथ एंड कर दिया, राइट। तो आ, किसी और के अंदर सेव कर लेते हैं इसे, int result equals to n and mask, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये सॉल्व हो जाएगा। और अब हमने देख लिया कि क्लियर कैसे करते हैं ith bit को। अब फाइनली ये वाला क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं कि find number of bits to change to convert A to B, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसके अंदर हम दो कंसेप्ट देखेंगे एक साथ, तो जरा देखते हैं क्वेश्चन कैसे सॉल्व होता है, ठीक है। तो क्वेश्चन दोबारा समझ लेते हैं। क्वेश्चन बेसिकली कह रहा है कि आपको दो नंबर दे रखे हैं ए और बी, और हमें बताना है कि ए को अगर आपको बी में कन्वर्ट करना है तो कितनी बिट्स को आपको चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे आपका ये ए है, ये बी है, तो ए को आपको बी में कन्वर्ट करना है तो कितनी बिट्स को चेंज करना पड़ेगा, तो जो bit ऑलरेडी ए के बी के इक्वल है उनको तो चेंज नहीं करना, जो अलग bit है उनको चेंज करना है, राइट। तो ये तो चेंज नहीं करनी, ये वाली bit चेंज करनी पड़ेगी, इसका मतलब वन, देन ये वाली bit चेंज करनी पड़ेगी अगेन वन, और ये वाली bit चेंज करने की जरूरत नहीं है, और ये वाली bit चेंज करनी पड़ेगी वन, तो ठीक है। तो ये हो गया आपका थ्री।
तो आंसर है थ्री। कि अगर आपको ए को बी में कन्वर्ट करना है तो आपको तीन बिट्स चेंज करनी पड़ेंगी, एक ये वाली, एक ये वाली और एक ये वाली। सिंपल ये क्वेश्चन है, आपको बताना नहीं है कौन कौन सी bit सेट करनी है, आपको बस ये बताना है कि कितनी बिट्स आपको चेंज करनी पड़ेंगी। तो ये है क्वेश्चन। और एक चीज आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखते ही समझ में आ गई होगी कि आपको फाइंड करना है कि कौन कौन सी बिट्स डिफरेंट है, कौन कौन सी बिट्स अलग है, कौन कौन सी बिट्स अलग है। ये वाला सुनते ही आपका कान खड़े हो जाना चाहिए, समझ में आना चाहिए कि यहाँ पर एक्सॉर ऑपरेटर लगेगा, क्योंकि एक्सॉर ऑपरेटर कैसे काम करता है, अगर दोनों बिट्स वन होती हैं, दोनों बिट्स अगर डिफरेंट होती हैं तब आपका एक्सॉर आंसर आता है वन, राइट। तो अगर आप एक बार इसे एक्सॉर लेके देखो, ए एक्सॉर बी फाइंड करने का ट्राई करो, क्या आता है। तो ए एक्सॉर बी हमें पता है, ए एक्सॉर बी वन तब आता है जब दोनों बिट्स अलग अलग होती हैं, वरना जीरो आता है। तो ये दोनों बिट्स सेम है तो जीरो आएगा, दोनों बिट्स अलग हैं तो वन, ये दोनों बिट्स अलग हैं तो वन, ये दोनों बिट्स सेम है तो जीरो, और ये दोनों बिट्स अलग हैं तो वन। तो हमने एक्सॉर ले लिया और अब सिंपल है कि फाइंड कर लो कहाँ कहाँ वन है, कितनी बार वन आ रखा है इसको इस नंबर के अंदर, और वही आपका आंसर है, ठीक है। वन आपका तीन बार है, इसका मतलब तीन बिट्स आपको चेंज करनी है। तो सिंपल क्वेश्चन था। अब जरा ये फाइंड करना है इसके अंदर कि वन कहाँ कहाँ पर है और वन कितनी बार है। अब आपका क्वेश्चन ये बन जाता है कि किसी भी नंबर के अंदर वन कितनी बार है, बाइनरी रिप्रेजेंटेशन के अंदर कितनी बार वन है, या फिर कितनी इसकी set bits हैं, how many set bits are there in a binary number. अब ये आपका क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। क्वेश्चन आपने मॉडिफाई कर दिया, अब हमें ये फाइंड करना है, जरा ये देखते हैं कैसे फाइंड होता है, ठीक है। तो आप जरा फाइंड कर लेते हैं। सपोज करो आपको जो नंबर था वो थर्टीन था और हमें फाइंड करना है कि इस नंबर के अंदर कितनी बार वन आ रखा है। तो थर्टीन की बाइनरी रिप्रेजेंटेशन ये होती है, इसके अंदर वन आ रखा है थ्री टाइम्स। तो एक तरीका जो मुझे समझ में आ रहा है यहाँ पर जो हम कर सकते हैं इजीली, जो अभी तक जो हमें चीज़ें पता है उसके हिसाब से हम कर सकते हैं, वो ये कि आपको क्या करना है, नंबर को चेक करते रहना कि नंबर आपका अभी इवन है या ऑड है, और हर बार उसे राइट शिफ्ट करते जाओ वन वन टाइम, ठीक है। हर बार राइट शिफ्ट करते जाओ जब तक कि नंबर आपका जीरो नहीं आता, ठीक है। तो अभी फिलहाल ये है one one zero one, right, one one zero one. आपने चेक किया लास्ट bit को, लास्ट bit वन है आपकी, तो आपने काउंट प्लस प्लस कर दिया, ठीक है। आपने फिर से राइट शिफ्ट कर दिया वन टाइम, जैसे आप इसे राइट शिफ्ट करोगे वन टाइम ये हो जाएगा आपका जीरो वन वन जीरो। तो आपने चेक किया लास्ट bit को, अगेन ये लास्ट bit जो है वो जीरो है, तो आप काउंटर प्लस प्लस नहीं करोगे, ओके। तो अगेन आप राइट शिफ्ट करोगे तो ये जाएगा आपका जीरो जीरो वन वन। अब ये जीरो जीरो वन वन हो गया, तो आप फिर लास्ट bit चेक करोगे, लास्ट bit आपकी वन है तो ये काउंटर प्लस प्लस हो जाएगा। देन अगेन राइट शिफ्ट करोगे तो हो जाएगा जीरो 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 वन, और ये वाली bit अगेन वन है तो आप काउंटर प्लस प्लस कर दोगे और दोबारा से राइट शिफ्ट करोगे, अब हो जाएगा जीरो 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 जीरो। जब ये नंबर जीरो हो जाएगा तो आप इस लूप से बाहर निकल जाओगे और काउंटर जो होगा आपका थ्री हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका ऐसे करके आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आप इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी देखोगे तो टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आएगी आपकी जितनी भी इसके अंदर नंबर ऑफ बिट्स हैं, ठीक है। तो अगर आपको नंबर दे रखा था n, which is this n, तो आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी लॉग एन।
अच्छा, एक और मैं टिप देता हूं आप लोगों को कि अगर आपको कोई नंबर दे रखा है एन और आपको बताना है कि इसकी बाइनरी रिप्रेजेंटेशन के कित-, के अंदर कितने इसके अंदर बिट्स होंगे, तो वो होता है लॉग एन प्लस वन, ठीक है, लॉग एन प्लस वन। इसका आपको अगर प्रूफ जानना है तो प्रूफ भी बहुत ईजी है। सपोज करो आपका नंबर थर्टीन है, ठीक है, थर्टीन है, तो थर्टीन के लिए आपका थ्री पॉइंट समथिंग समथिंग हुआ। कैसे पता चला मुझे? क्योंकि थर्टीन आता है आपका आठ और सोलह के बीच में, राइट, आठ और सोलह के बीच में आता है, और मुझे पता है कि log of eight is three और लॉग ऑफ सिक्सटीन is four, ठीक है। पता कैसे मुझे? क्योंकि एट होता है आपका टू रेस पावर थ्री, तो log of two raise power three क्या हुआ, थ्री लॉग टू, लॉग टू होगा वन, तो आ जाएगा थ्री, ऐसे ये हो जाएगा फोर, और थर्टीन जो है वो आठ से सोलह के बीच में है, तो इसलिए मेरा जो आंसर होगा वो थ्री पॉइंट समथिंग समथिंग होगा। तो यहाँ पर मैं उसका लॉग करूँगा, थर्टीन का मैं लॉग करूँगा तो वो हो जाएगा three point something something plus one. तो आ, ये आपको इंट में कन्वर्ट करना है इसको, ठीक है। तो इंट में कन्वर्ट करोगे तो आपको फ्लोर वैल्यू मिलेगी, तो थ्री पॉइंट समथिंग समथिंग हो जाएगा आपका थ्री, और यहाँ से आपको हो जाएगा वन, तो ये हो जाएगा आपका फोर। तो सिंपल है, अगर आपको फाइंड करना है कि किसी भी नंबर के बाइनरी रिप्रेजेंटेशन के अंदर कितनी बिट्स हैं, आ, कितनी बिट्स हैं, तो आप log of base two plus one कर सकते हो। सिमिलरली अगर आपको फाइंड करना है कि किसी भी नंबर के डेसिमल रिप्रेजेंटेशन के अंदर कितनी उसके अंदर डिजिट्स हैं, तो भी सिंपल है, आपको लॉग बेस टू की जगह लॉग बेस टेन कर देना उस केस में, ठीक है, log base ten n plus one. यहां से आपको पता चलेगा कि इसके डेसिमल रिप्रेजेंटेशन के अंदर कितने डिजिट्स हैं। मतलब हमें पता है थर्टीन के अंदर दो डिजिट्स हैं, राइट, थर्टीन के अंदर वन और थ्री टू डिजिट्स हैं, तो लॉग ऑफ थर्टीन आएगा आपका वन, और one plus one which is two, तो आपको पता चल जाएगा यहाँ पे थर्टीन के अंदर टू डिजिट्स हैं। तो क्वेश्चन से थोड़ा सा ऑफ ट्रैक हो गया हम, लेकिन मैंने आपको बस एक छोटा सा ट्रिक बता दिया जिससे कि आप एक ओ वन के अंदर ये चीज़ फाइंड कर सकते हो, वरना आप यहाँ पे लॉग एन कॉम्प्लेक्सिटी लगा रहे होते हैं अगर आप वाइल लूप का यूज़ कर रहे होते हैं। ओके, तो क्वेश्चन क्या था हमारा? क्वेश्चन था कि हमें फाइंड करना है कि कितने नंबर ऑफ वन है, और हमने ये तरीका देखा था, इस तरीके से हमने फाइंड करने का ट्राई किया। तो हमें आ, अगर नंबर देखा है एन, तो हम लॉग बेस टू एन हमारी कॉम्प्लेक्सिटी आती है, ठीक है, लॉग एन कॉम्प्लेक्सिटी आती है। अगर हम इसे थोड़ा सा और रिड्यूस करना है तो हम यहाँ पे एक ऑप्टिमाइजेशन लगा सकते हैं बिट्स ऑपरेशन का यूज करके, जरा वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक बहुत ही कमाल की ट्रिक हम यूज करने वाले हैं, which is n and n minus one. तो basically n and n minus one, और ये वाली ट्रिक काफ़ी जगहों पर यूज होती है। जैसे जैसे करके आप थोड़ा सा और डीप डाइव करोगे कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग के अंदर तो देखोगे आप ये वाली ट्रिक बहुत जगहों पर यूज होती है। ओके, तो ये वाली ट्रिक क्या करती है, बेसिकली किसी भी नंबर के अंदर की लास्ट वाली डिजिट जो होती है, मतलब कि लीस्ट सिग्निफिकेंट डिजिट जो कि वन है, लीस्ट सिग्निफिकेंट सेट bit, उसको जीरो कर देती है, ठीक है। तो जैसे ये नंबर है, इसकी लीस्ट सिग्निफिकेंट सेट bit जो कि ये है, uh, उसको ये जीरो कर देगी। तो ये number n and n minus one करेंगे तो ये नंबर हो जाएगा one one zero zero. Again आप n and n minus one करोगे तो ये नंबर हो जाएगा आपका, ये वाली bit हो जाएगी अब लीस्ट सिग्निफिकेंट सेट bit, तो अब ये नंबर हो जाएगा आपका वन जीरो जीरो जीरो। एक और बार करोगे तो ये हो जाएगा आपका जीरो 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 जीरो।
ठीक है। तो आपने ये तीन ऑपरेशन में बता दिया कि इसके अंदर आ, कितने बिट्स हैं। तो जब तक आपका नंबर जीरो नहीं होता तब तक आपको n and n minus one करना है। और बेसिकली इससे हुआ क्या, इससे आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी थोड़ी सी कम हो गई है। इससे बेसिकली आपकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी हो गई है उतनी जितनी इसके अंदर सेट bit है। जितनी इस नंबर के अंदर सेट बिट्स होंगी उतनी बार आपको ये ऑपरेशन परफॉर्म करना है, ठीक है। तो पहले आपको लॉग एन टाइम करना था, अब आपको परफॉर्म करना उतनी बार जितनी बिट्स इसके अंदर सेट है। सपोज करो आपका नंबर था टू रेस पावर समथिंग, ठीक है, टू रेस पावर फिफ्टी नंबर था आपका। तो two raise power fifty number जो होगा वो होगा बेसिकली बाइनरी के अंदर वन और बहुत सारे जीरोस, राइट। तो इसका अगर आप उस वाले तरीके से करते, वाइल लूप वाले तरीके से करते, तब आप इसके अंदर फिफ्टी ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे होते, राइट, क्योंकि log base two fifty is fifty, तो आप इसके अंदर फिफ्टी ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे होते हैं। अब आपको सिर्फ एक ऑपरेशन परफॉर्म करना है which is n and n minus one, और लीस्ट सिग्निफिकेंट bit क्योंकि सिर्फ ये एक ही है इसके अंदर, तो अगले ऑपरेशन में ये नंबर हो जाएगा आपका जीरो। तो पचास ऑपरेशन से सीधा आप एक ऑपरेशन पे आ गए। बेसिकली आप उतने नंबर ऑफ ऑपरेशन पे आ गए जितने इस क्वेश्चन के अंदर, जितने इस नंबर के अंदर सेट बिट्स हैं। जरा देख लेते हैं कैसे काम कर रहा है n and n minus one, कमाल का लग रहा होगा अभी आपको, ठीक है। तो इसी वाले नंबर के ऊपर देखते हैं। तो ये नंबर था आपका थर्टीन, राइट। तो थर्टीन होता आपका one one zero one. N minus one क्या होगा, तो एन माइनस वन होगा ट्वेल्व, ट्वेल्व होता आपका वन वन जीरो जीरो, ठीक है। दोनों को जरा एंड करो तो ये हो जाएगा आपका वन वन जीरो जीरो, राइट। देख रहे हो आपकी जो लास्ट सिग्निफिकेंट सेट bit थी वो आपकी वन से जीरो हो चुकी है। अब ये हो चुका है आपका नंबर ट्वेल्व, राइट। अब हम ट्वेल्व के अंदर भी सेम चीज करेंगे, twelve and eleven, right, twelve and eleven. Eleven क्या होता है आपका, इलेवन होता है आपका वन जीरो वन वन, ठीक है, eight plus two ten plus one eleven, ठीक है। अब इन दोनों को जरा एंड करते हैं तो ये हो जाएगा आपका one and zero zero, one and zero zero, one and zero zero, और ये हो जाएगा आपका वन, ठीक है। तो जैसे मैंने बताया आपको कि यहाँ से ये हो जाएगा, तो ये हो चुका है, ठीक है, ये हो गया एट। अब ये हो गया एट, अब एट के साथ हम एंड करेंगे सेवन का, सेवन होता है आपका zero one one one, and करो तो ये हो जाएगा आपका जीरो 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 जीरो, ठीक है। तो देख रहे हो आपने जितने वंस थे उतने नंबर ऑफ ऑपरेशन परफॉर्म किए और आपका नंबर जीरो हो चुका है, ठीक है। तो काफी कमाल की ट्रिक आपको ये लगी होगी। बेसिकली नंबर को तब तक ये करते रहना n and n minus one जब तक कि आपका नंबर जीरो ना हो जाए, और हर बार काउंट प्लस प्लस करते रहो, ठीक है। कोड बहुत सिंपल रहने वाला है इसका, वाइल लूप चलाना बेसिकली, बट कंसेप्ट कमाल का लगा होगा, ठीक है। अच्छा एक और चीज, कंसेप्ट कमाल के जो आपको लगते जा रहे हैं, जैसे कि मैंने आपको ये बताया, then आपको बताया कि डिजिट्स फाइंड करने की कितनी डिजिट्स हैं, तो ये छोटी छोटी ट्रिक्स हैं जो आपको अगर कमाल की लग रही है तो ये सब आपको शेयर करनी है लोगों के साथ, ठीक है। कैसे शेयर करनी है मैंने आपको ऑलरेडी बता भी रखा था।
कि hash tag DSAOne करके आपको Linkedin पर डाल देना है और Linkedin पर बताओ सबको कि मैंने ये चीज़ नई चीज़ सीखी है या फिर ये अच्छी चीज़ मुझे लगी, और ये सब चीज़ों का नोट भी बनाते चलो अपने साथ, ठीक है। अपनी कॉपी के अंदर नोट करते चलो, N and N minus one note कर लो, नंबर ऑफ डिजिट्स फाइंड करनी है नोट कर लो, जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें लग रही है नोट कर लो, ठीक है। गेट सेट क्लियर bit ये सब नोट करते चलो, खुद के नोट्स बनाने हैं और उनको गो थ्रू करते रहना है, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमने देखा ये सब। अब हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात कर रहे होंगे कुछ और एडवांस क्वेश्चंस के बारे में, वो थोड़े से और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होंगे। अच्छा, असाइनमेंट आपको इस वीडियो के अंदर भी मैं दे देता हूँ। आपको बेसिकली क्या करना है, इंटरव्यू bit के ऊपर जाना है और वहां पर जो bit masking से रिलेटेड क्वेश्चंस है हर बकेट के आपको दो दो क्वेश्चन सॉल्व कर लेने हैं, ठीक है। हर बकेट के दो दो क्वेश्चन सॉल्व कर लेना, इनफ होगा वो। और बाकी जो क्वेश्चन होंगे, जो बाकी बचे हुए क्वेश्चन होंगे वो आप नेक्स्ट वीडियो खत्म होने के बाद इजीली कर पाओगे, ठीक है। तो इसी के साथ चलते हैं, इस वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.